नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Vindhya टाइम्स में। हाजिर हुए हैं दोपहर तक की दो बड़ी खबरों के साथ। बात कर लेते हैं पहली खबर की, जहां इंदौर के समीप चोरल में एक युवक की हत्या हो गई है। वह पूर्व सरपंच का पति था। हत्या किसने की और क्या वजह रही, पुलिस इसका पता लगाने में जुटी है। युवक की लाश नदी किनारे पड़ी मिली है। उसके शरीर पर कुल्हाड़ी के वार के निशान हैं। पुलिस को आशंका है कि पुरानी रंजिश के चलते उसकी हत्या की गई है। सिमरोल पुलिस ने बताया कि मृतक का नाम उनतालीस वर्षीय दिलीप पिता धीमा बुंदेला है। दिलीप रविवार रात को घर से गायब था। घर से वह गाय खोजने का कहकर निकला था। देर रात तक जब वह नहीं लौटा तो परिजनों ने थाने आकर गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कराई। उसका फोन भी नहीं लग रहा था। सोमवार सुबह सुरतीपुरा के जंगल में नदी किनारे खून से दिलीप का शव ग्रामीणों ने देखा तो पुलिस को सूचना दी। पुलिस मौके पर पहुंची। दिलीप के सीने और पीठ पर कुल्हाड़ी के घाव दिखे। मौके पर संघर्ष के निशान दिखे। एफएसएल टीम ने भी मौके पर पहुंचकर सबूत जुटाए हैं ताकि इस अंधे कत्ल की गुत्थी सुलझाई जा सके। पुलिस को आशंका है कि पुरानी रंजिश के चलते उसकी हत्या की गई है। अफसरों ने दिलीप के पुराने विवादों की जानकारी परिजनों से ली है। दिलीप विधायक उषा ठाकुर का समर्थक था और उसकी पत्नी चार साल पहले सरपंच का चुनाव लड़ी थी। बात करते हैं दोपहर तक की दूसरी बड़ी खबर की, जो कि सतना से आ रही है। बता दें कि सतना की बेला पुलिस चौकी अंतर्गत बेला गोविंदगढ़ मार्ग पर रविवार की शाम लगभग साढ़े चार बजे महारानी ट्रेवल्स की बस नंबर डीएल वन पी सी पचपन पचासी बेकाबू होकर पलट गई, जिससे एक की मौत हो गई जबकि पांच गंभीर घायल हो गए हैं। वहीं कुछ यात्री मामूली घायल हैं। स्थानीय लोगों ने मौके पर पहुंचकर बचाव के प्रयास शुरू किए और पुलिस को सूचना दी। बेला चौकी पुलिस ने घायलों को एम्बुलेंस की मदद से संजय गांधी मेडिकल हॉस्पिटल रीवा भेजा। घायलों में से एक की हालत बेहद नाजुक थी। पुलिस ने बताया कि मृतक के बारे में अभी जानकारी नहीं मिल पाई है, उसे सीधे अस्पताल भेज दिया गया था। दुर्घटना स्थल पर एक आधार कार्ड मिला था जिसमें संतोष कुमार पटेल लिखा था, लेकिन यह स्पष्ट नहीं है कि वह कार्ड किसका है। दुर्घटनाग्रस्त बस महारानी ट्रेवल्स की थी जो सतना से ब्यौहारी जा रही थी। चतुर्वेदी ट्रेवल्स की बस और एक ट्रक को ओवरटेक किया। इसी दौरान बस स्लिप हो गई और बेकाबू होकर पलट गई। बहुत बहुत धन्यवाद।